अपने यहां गरीबी कम कर लिया तो भारत के लिए जो है वो क्या है सबक सीखने का समय आ चुका है कि भारत जो है वो सीखे कि कैसे चीन जो है वो अपने यहां गरीबी कम कर लिया ठीक ना अभी पिछले हपते की बात करें तो पिछले हपते जो है वो वर्ल्ड बैंक ने एक और ड्रिपोर्ट में जो है, जब वैश्विक गरीबी के बारे में बात की तो गरीबी के बारे में रिपोर्ट जारी करते है जो इस डिए अचर बात की तो कि कोईड का संकर देखने को मिल रहा है तो एक तरफ हम युद्ध देख रहे थे दूसके पहले हम ने को देखा था तिक उसके बाद सब्सक्राइब का जो एंग क्या है कि विश्व में जो है गरीबी का जुए नया आखड़ा आया है वो जस्ट चीन का जो उल्टा एक टीन ने क्या कि एस कोविड के समय भी हमने देखा या युद्ध का आपका का जो कंडिक्शन बना हुआ विश्र में उसमें भी हमने देखा कि अपने यहां की गरीबी को जो है खतम कर दे मतलब जो रिपोर्ट आई वो रिपोर्ट यह आनी चाहिए थी कि गरीबी बढ़ गई है समस्या जो है वो बढ़ गई है लेकिन उल्ठा रिपोर्ट आया कि गरी चीन से सीखने की आउशकता है कि चीन ने कैसे अपने यहां की गरीबी को जो है वो कम किया है अब गरीबी क्या है गरीबी को कैसे परिभाशित किया जा सकते है तो दोस्तों गरीबी को परिभाशित करने के लिए जो वर्ल्ड बैंक ने आंकड़े दी है वो आंकड़े क्या गरीब नहीं ठीक ना अगर उससे कम कमाता है कितना टू पॉइंट वन फाइव डॉलर अगर उपर है तो गरीब नहीं नीचे है तो गरीब लेकिन यह आंकड़े जो है वह हाली आंकड़े ठीक ना और जब इसके पहले हम देखेंगे 2019 में यह पाया गया कि भài जब रिपोर्ट आई कि भाई पूरे विश्व में कितने लोग गरीब हैं तो पाया गया कि पुरे विश्व में अगर हम बात करें तो 648 मिलियन लोग जो हैं 2019 तर वो गरीब थे इस वर्ल बैंक का जो रिपोर्ट थे उस रिपोर्ट थे अब यह गरीबी का जो आंखलन है उस गरीबी के आंखलन की जो सुरुवात अगर हम बात करें तो गरीबी के लिए जो एक कहें कि एक आंकड़े की क्या होना चाहिए तो 1990 में हम बात करें तो 1990 में यह कहा गया थे कि एक डॉलर अगर कोई प्रती दिन कमा रहा है तो उसको गरीब हमाना जाए फिर इसके बाद तीन साल बात फिर से यह कहा गया कि एक दिसम्बलवорт तो पांच्ट दिन कमा रहा है तो इसको गरीब نہیں कहा जाए तो इसके बाद 90 डॉलर कोई प्रते दिन कमा रहा है तो उसको गरीब नहीं कहा जाएगा फिर क्या कहा गया है 2017 में कि 2.5 डॉलर कोई कमा रहा है तो उसको गरीब नहीं कहा जाएगा और यही 2017 के आंकड़े के हिसाफ से जो यह आंकड़ा निकाला गया जिसमें यह कहा गया कि चाइना जो है उस वो अब गरीवी महां से खराब है अब विश्व बैंक ने भारत को जो है गरीवी के इस तरवे में भारत के बारे में क्या कहा है तो विश्व बैंक ने कहा है कि भारत वो देश है जहां दुनिया के सबसे अधिक गरीब लोग रहते हैं जो सबसे जादा ह लोग जो हैं वो गरीब है अब फिर प्रश्ण यह उठता है कि सरी चीन ने ऐसे रातो रात क्या कर दिया कि वहां से गरीवी जो है तो विश्वेंट ने यह पाया है कि 1978 से लेकर 2019 तक जो चीन का पूरे का पूरे अर्थिवस्ता को बड़े जब ध्यान से देख रहा है तो यह पाया जा रहा है कि लगभग चीन ने इन चालिश वर्षों में अगर हम बात करें तो अपने यहां के लगभग साड़े 76 करोन दोगों को जो की गरीवी रेखा के नीचे थे उनकी स्तिती को जो है वो ठीक किया है उनके आयके साचन ठीक ना और दोजार 21 में चीन ने जो घूशना की थी कि उसने क्या कहा था कि हमने अपने यहां कि सबसे ज्यादा गरीवी लोगों को जो है वो गरीवी से जो है वो क्या कर दिया है बाहर कर दिया है लगभग साड़े 76 करोन लोगों को टिक ना जन्म के समय जो जीवन प्रत्याशा 1978 में चीन में जो चाचट थी ठीक ना वो कितनी वो गई है वो 1966 में चाचट वर्ष थी आपका जीवन प्रत्याशा चीन में देगे हैं लिए ने डोज़ृ 2019 की अगर हम बात करें जाइना में भात कर रहा हैं 2019 में जो है जीवन प्रत्याक्षा है वह 77 साल की हो गई है फिर लेग मृत्यूत्यूदर की अगर हम बात करें ना चाइल्ड मोर्तिल्टी एक न हम बात करें तो niet in 78 में आगर तो यह बावन लेकिन वही 2019 की अगर हम बात करें तो 2019 में यही चैनल मॉर्टिर्टी रेट जो है वो कितनी हो गई है तो यह हो यह 6.8 की आप समझ सकते हैं कितना बहतर काम करें फिर प्रश्ण यह उठता है कि इतना जल्दी चीन ने जो है वो कैसे यह सब किया है प्रश्ण य यह उठता है कि चीन ने इतना जल्दी यह सब काम किया कैसे है आपके दिमाग में उप्रश्ण आ रहा होगा कि मतलब रात हो रात कैसे क्या किया है चीन की इतना ज्यादा जो है वो हमें यह देखने को मिल रहा है तो दोस्तों चीन के अगर हम बात करें तो चीन ने सारा काम किया कैसे है और उस काम के माध्यम से भारत को चीन से क्या क्या सीखने चाहिए तो चीन ने क्या किया कि जो भी इस्थानिय प्रियोग थे ठीक है ना उस इस्थानिय प्रियोग में इस्थानिय लोगों की सहभागिता को बढ़ाया है ठीक है जिसके माध्यम से वहां का जो प्रभावी शाशन है वो और भी ज्यादा मजबूत हो तू पिलर्स ऑफ चाइना क्या है चाइना का जो दो पिला है वो क्या है ग्रॉड बेस्ट एकनॉमिक ट्रांस्फॉर्मिशन और दूसरा पुवर्टी एलिवेशन इस्ट्रेटी यह आपको देखने को मिल रहा है ठीक है ना सबसे पहला बॉर्ड में क्या है ग्रोइंग एरिकल्चर लिए लेकिन उसने क्या किया है अपने हं क्रिसी उत्पात को ठीक है इसके अलावा इंक्रिमेंटल इंड्रिश्टराइशन मैनेज अर्बनाइशन रूरर अर्बन माइग्रेशन ठीक है सबसे ज्यादा एक चीजहां क्या देख रहे हैं हमारे यहां जो होता है कि लोग कोई छेत्र है बात को समझे भारत में क्या होता है कि भारत अगर को योजना बनाएगी गरीवी के लिए तो क्या करेगी चारों चेत्रों में जो है वह सेम योजना डालतेगे कि लेकिन चाइना ने क्या न देखा कि भाई यहां गरीवी का कारण क्या है यहां की गरीवी कारण है चाइना नोई था लग युजन सांयल करन R न कि युजना इश मे जो है वा लागू करने का प्रैस किया जा है ना इसके अलाबा social protection policy देखिए समाज में जब तक आप अपने को सुरक्षित नहीं महसूस करेंगे तब तक जो है वो आप कोई काम risk लिने से डरेंगे तो social status इसके अलाबा targeted poverty elevation strategy अब इसने क्या किया कि देखा कि गरीब जो है एक तो पहले area से गरीब चीजों के वो चाइना किया स्वास के छेत्र जा सकता है तो इसके लिए करने के लिए कि स्थानी सरकारों के बीच में वो क्या हो प्रतिस भरदा को बढ़ावा दीजिए कि यहां का जो छेत्र है जैसे कि जह उसको कहा जा जहीं झो ब्या इस ऐस स्वास्त और सिक्षा के चित्र में आप क्या कीजिए बहतरी कीजिए अब मैंने कहा कि सोचल सेक्यूर्टी के बारे में बारे में तो गरीबों को जब आप समाजिक सुरक्षा के समाजिक साहरता दीजिए समाजिक बीमा दीजिए समाजिक कल्यांड दीजिए लक्षे समाजिक नीतियां वनाई और इसमसारी मध्यम से वह क्या कर